हेलो एवरीवन, सो स्वागत है आपका अपने YouTube channel Vinod learning hub पर। दोस्तों आज की वीडियो रहने वाली है HPU bed entrance 2024 के बारे में। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपने एंट्रेंस किस तरह से क्रैक करना है और आपने किस तरह से HPU में अपनी सीट कंफर्म करनी है या फिर आपके GCT धर्मशाला में अपनी सीट कंफर्म करनी है, यानी govt seat आपने किस तरह से प्राप्त करनी है। और साथ ही मैं आपको बताऊंगा मैं 2023 में कितनी cut off गई थी और एक्सपेक्टेड 2024 में कितनी cut off जा सकती है bed entrance HPU में या फिर आपका धर्मशाला में, और आपका जो है वो एग्ज़ाम का स्टैंडर्ड क्या रहता है, यानी आपकी जो cut off है वो किस पे डिपेंड रहती है और आपने एंट्रेंस के लिए किस तरह से तैयारी करनी है, ये सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो एंट्रेंस है वो टोटल मार्क्स का कितना होता है, 150 मार्क्स का होता है, मैंने आपको पहले भी बता दिया है। रही बात नेगेटिव मार्किंग की, वो नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं होती है HPU bed entrance में। ठीक है, अगर मैं 150 मार्क्स की बात करूँ, यानी अगर सिलेबस की बात करूँ, मैं उस पर ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ डिटेल सिलेबस में। ठीक है, फिर अगर हम गवर्नमेंट कॉलेज की बात करते हैं, आपका यहाँ पे HPU है और government college of teacher education Dharamshala GCT है। ठीक है, तो अगर हम HPU की बात करें, यहाँ पे टोटल सीट कितनी है, वो आपकी 100 है, और GCT की बात करें वो 250 है। ठीक है, वहीं हम HPU में बात करें दोस्तों यहाँ पे, तो HPU में नॉन मेडिकल की कितनी सीट है, 50 है, मेडिकल की 20 है, और आर्ट्स प्लस कॉमर्स की कितनी है, 30 है, टोटल हो गई 100। ठीक है, वैसे आपके GCT में कितनी है, नॉन मेडिकल की 100 है, मेडिकल की 50 है और आर्ट्स प्लस कॉमर्स की 100 है, टोटल हो गई 250। ठीक है, फिर यहाँ पे एक कंफ्लिक्ट क्या रहने वाला है कि SPU, मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि अभी एक कंफर्म नहीं है कि क्या SPU जो है वो 5 से 6 डिस्ट्रिक्ट के लिए अलग से एंट्रेंस कंडक्ट करवाएगा या फिर हर बार की तरह जो है HPU ही एंट्रेंस कंडक्ट करवाएगा। बट इस बार चांसेस है कि SPU यहाँ पे अलग से एंट्रेंस कंडक्ट करवाएगा। कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट इसके अंडर आते हैं, कैसे एंट्रेंस करवाया जाता है, उसमें मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। और जैसे ही ये चीज़ यहाँ पे कंफर्म होती है मैं इमीडिएटली उस पर वीडियो बनाऊंगा। इसीलिए जो एंट्रेंस bed entrance 2024 की तैयारी कर रहे हैं वो इस चैनल को बिल्कुल जो है वो सब्सक्राइब कर दे और शेयर भी कर दे। जब तक आपका एंट्रेंस से लेकर काउंसलिंग एडमिशन नहीं होती है किसी कॉलेज में और आपकी बीएड कंप्लीट नहीं होती है, तब तक मैं आपका साथ दूंगा इस चैनल के माध्यम से। और मैं अपना whatsapp no. भी शेयर करता हूं, तो मुझसे आप जो है व्हाट्सएप के थ्रू भी जुड़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये रही हमारे यहाँ पे आ, इसके बातें। अगर हम बात करें यहाँ पे क्राइटेरिया की, जो आपका एंट्रेंस है, अगर हम एंट्रेंस की बात करते हैं वहाँ पे, वहाँ पे हिमाचल प्रदेश बोनाफाइड सर्टिफिकेट होना चाहिए। 85 परसेंट सीट जो है ये बोनाफाइड के बेस पे फिलअप की जाती है और 15 परसेंट सीट जो है वो अदर स्टेट्स के बच्चों के लिए होती है। सो, अगर कुछ बच्चों का जो कंफ्यूजन रहती है कि क्या अदर स्टेट वाले अगर बीएड यहाँ से कर सकते हैं क्या उनकी बीएड एलिजिबल रहेगी उन, उनके स्टेट में या फिर हम हिमाचल वाले अदर स्टेट से बीएड कर सकते हैं क्या हमारी बीएड एलिजिबल रहेगी? बिल्कुल हम चाहे किसी भी स्टेट से बीएड करते हैं हमारी बीएड जो है वो एलिजिबल रहती है इसमें कोई भी इशू नहीं रहता है। बस फ़र्क ये रहता है कि अगर हम अपने स्टेट से बीएड करते हैं तो हमारा जो है वो बैच वाइज नंबर आता है। तो अगर तो आप बैच वाइज के लिए बीएड करोगे फिर तो क्या ही फ़ायदा उस बीएड का, ठीक है। फ़िलहाल हम इस बात को छोड़ते हैं। अगर हम यहाँ पे 2023 की कट ऑफ़ की बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 2023 में जो नॉन मेडिकल का टॉपर है उसके मार्क्स थे 114 यानी 114 और मेडिकल में 117, आर्ट्स में भी 117, कॉमर्स में 112, ये टॉपर्स के मार्क्स है। फिर अगर कट ऑफ़ की बात करते हैं हम नॉन मेडिकल में जो इस बार दो हज़ार तेईस में कट ऑफ़ गई थी वो गई थी one five one zero five के अराउंड और मेडिकल में गई थी वन ज़ीरो थ्री के अराउंड, आर्ट्स में गई थी वन वन टेन के अराउंड और आपके कॉमर्स में गई थी नाइन्टी एट प्लस के अराउंड, ठीक है। वैसे हम बात करें यहाँ पे, ये मैं एचपीयू की कट ऑफ़ की बात कर रहा हूँ। अगर मैं यहाँ पे जीसीटी धर्मशाला की बात करूँ यानी government college of teacher education Dharamshala की बात करूँ तो वहाँ पे नॉन मेडिकल की 102 प्लस गई थी, मेडिकल की 100 प्लस गई थी और आर्ट्स की यहाँ पे 105 प्लस गई थी और कॉमर्स की यहाँ पे 95 प्लस गई थी। अगर आप बोलते हो कि एग्जैक्ट कट ऑफ़ क्यों नहीं बता रहे हो दोस्तों, यहाँ एग्जैक्ट कट ऑफ़ का हम जो है पता नहीं लगा सकते हैं, ठीक है। मैं आपको इस वीडियो में ये भी बताऊंगा कि प्राइवेट कॉलेज में अगर हमने जो है वो एडमिशन लेनी है हिमाचल प्रदेश में तो हमें कितने मार्क्स होने चाहिए, मिनिमम कितने मार्क्स होने चाहिए। जैसा कि आपको पता है प्राइवेट कॉलेज कितने हैं, 72 है। अगर आपने कुछ भी बीएड के बारे में जानना है, मैंने ऑलरेडी जो है वो 30 से 40 वीडियो बना दी, इसमें मैंने ए टू जेड जानकारी दे दी है कि आपका एंट्रेंस कैसे होता है, आपकी काउंसलिंग कैसे होती है, आपके कॉलेज का एडमिशन कैसे होती है, आपके डॉक्यूमेंट्स कैसे वेरीफाई होते हैं। बल्कि मैं आपको इस वीडियो के एंड में बताऊंगा कि आपने किस तरह से जो है वो वीडियोस देखनी है, ठीक है। फिलहाल जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है यहाँ पे कि 2024 में कितनी कट ऑफ जाने वाली है स्ट्रीम वाइज। दोस्तों अगर मैं बात करूँ यहाँ पे नॉन मेडिकल की, अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, एक मिनट थोड़ा मैं यहाँ पे अनजूम करता हूँ। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे नॉन मेडिकल की, तो नॉन मेडिकल की कट ऑफ जा सकती है 108 प्लस माइनस टू, प्लस माइनस टू मतलब कि 110 भी जा सकती है और 106 भी जा सकती है। मेडिकल की जाएगी 104 प्लस माइनस टू, आर्ट्स की जा सकती है 113 प्लस माइनस टू, कॉमर्स की जा सकती है 100 प्लस माइनस टू HPU के लिए। अगर हम जीसीटी की बात करते हैं तो यहाँ पे नॉन मेडिकल की जा सकती है 105 प्लस माइनस टू, मेडिकल की जा सकती है 101 प्लस माइनस टू और आर्ट्स की जा सकती है 109 प्लस माइनस टू, कॉमर्स की जा सकती है 98 प्लस माइनस टू। ये जो है धर्मशाला के लिए कट ऑफ जा सकती है।
थोड़ी तबीयत ख़राब है तो अगर आपको क्लियर वॉइस नहीं आ रही होगी तो उसके लिए माफ़ी चाहते हैं, फिर भी मैं आपके लिए कोशिश कर रहा हूँ कि आपके लिए वीडियो बनाऊँ। दोस्तों अगर हम cut off की बात करें, cut off किस पे डिपेंड करती है, तो cut off depend करती है एक्चुअल में एग्जाम के स्टैंडर्ड में, एग्जाम का स्टैंडर्ड कैसा है, लेवल कैसा रहता है, उस पर डिपेंड करती है। और नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने अपीयर्ड हुए हैं, यानी कितने स्टूडेंट ने एग्जाम दिया है, उस पर एक्चुअल में आपकी cut off depend करती है। सो जब आपका एंट्रेंस हो जाएगा उसके तुरंत बाद मैं एक वीडियो बनाऊंगा जहां मैं आपको एक्चुअल में बता दूंगा कि आपके cut off इस बार जो है इतनी ही जाएगी और उसके ही बिल्कुल अराउंड जाएगी, ठीक है। आपने प्रिपेयर कैसे करना है, बिल्कुल pyq को सॉल्व करना है। अगर आप pyq को सॉल्व करते हो दोस्तों तो आपका यहाँ पे 70% चांसेस रहते हैं कि आपको govt seat मिल जाएगी, ठीक है। क्वालिटेटिव कंटेंट्स रीड करना है आपने, ऐसा नहीं कि जो मर्जी जहाँ से मिला जितना मर्जी मिला सब कुछ पढ़ दिया, ऐसा नहीं है। एक आपको क्वालिटेटिव पढ़ना है, नॉर्मल पढ़ना है, लिमिट से पढ़ना है, जो अच्छा कंटेंट हो। अब आप बोलेंगे हम कैसे पढ़े, pyq के बेस में पढ़े। pyq की अगर मैं बात करूँ दोस्तों, मैंने pyq complete solve करवा दी है। I think teaching aptitude के बचे हैं, बाकी मैंने कंप्लीट सॉल्व करा दी है। मैंने इस तरह से सॉल्व कराया है, लाइक 2018 से लेकर 2023 तक पहले gk portion solve करवाया, जितने gk के पूछे गए, फिर इंग्लिश पोर्शन, फिर हिंदी पोर्शन, ठीक है, फिर रीजनिंग, फिर आपका कॉम्प्रिहेंशन वगैरह, फिर आपका टीचिंग एप्टीट्यूड है ना, जो कमीशंस वगैरह है वो सॉल्व करवाए हैं। तो उन सब का लिंक जो है मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप उसके बेस में pyq solve करना है आपने, ठीक है। आपने ऐसा नहीं कि मैंने क्वेश्चन रीड किया है और मैंने आंसर बता दिया है आप वही रट दोगे, नहीं, जो उसके अदर ऑप्शन है आपने वो भी पढ़ने हैं। अगर उस तरह से आप pyq solve करेंगे तो आपका डेफिनेटली जो है एंट्रेंस निकलने वाला है, ठीक है। रही बात दोस्तों प्राइवेट कॉलेज की, प्राइवेट कॉलेज आपके 72 है हिमाचल प्रदेश में, ठीक है, कितने 72 कॉलेज आपके प्राइवेट कॉलेज। तो यहाँ पे जो है आपकी 8000 के अराउंड टोटल जो है वो सीट्स होती है, ठीक है। तो आपका जो मिनिमम मार्क्स चाहिए एडमिशन के लिए दोस्तों प्राइवेट कॉलेज में भी, वो कितने चाहिए आपको, वो अप्रॉक्सीमेटली सिक्सटी के अराउंड, सिक्सटी प्लस, या आपके मैं मानूँ सिक्सटी फाइव प्लस, ये आपको मिनिमम मार्क्स चाहिए प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए, ठीक है। और जो ये cut off है मैंने ओवर भी बताई यहाँ पे, ये मैंने यहाँ पे जनरल कैटेगरी की cut off बताई है, ठीक है। रही बात यहाँ पे ई डब्ल्यू एस की, S C, S T, O B C, वो आपने माइनस दो मार्क्स नीचे करते रहना है। लाइक पहले आपका अगर मैं ई डब्ल्यू एस की बात करूँ यहाँ पे माइनस टू कर देना, ठीक है। फिर यहाँ पे एस सी की बात करूँ माइनस टू, एस टी की माइनस टू है ना, अदर कैटेगरी की माइनस टू, फिर जितना बैठेगा आपका उसके अराउंड ही cut off बैठेगी, ठीक है।
और एक चीज़ मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर किसी ने रेगुलर बीएड नहीं करनी है, रेगुलर बीएड नहीं करनी है, नॉन अटेंडिंग बीएड करनी है, वैसे ये कोई नॉन अटेंडिंग बीएड नहीं है, ये भी रेगुलर ही बीएड है, ठीक है। कोई ये नॉन अटेंडिंग का कोई वर्ड नहीं होता बीएड करने का, रेगुलर बीएड ही होती है। अगर किसी ने ऐसी बीएड करनी है तो उसमें एंट्रेंस भी ज़रूरी नहीं है। आपने जस्ट मैं आउट ऑफ स्टेट से मैं बीएड करा सकता हूँ, मैं अभी कॉलेज का नाम डिक्लेयर नहीं करूँगा। जब मुझे आप पर्सनल मैसेज करोगे मैं आपके वहाँ पे एडमिशन कराऊँगा। हज़ारों बच्चों ने वहाँ से बीएड कर लिए, वो बीएड बिल्कुल एलिजिबल रहने वाली है। तो उसके लिए क्या होता है, आपका ईयरली आपके एग्ज़ाम होते हैं, ठीक है। आपको वहाँ पे ईयरली कॉलेज जाना होता है एग्ज़ाम देने, यानी दो साल में आपने दो बार एग्ज़ाम देने जाना है। बाकी आपने असाइनमेंट और फाइलें प्रिपेयर करनी है और आपकी बीएड जो वैलिड रहने वाली है इसकी गारंटी मैं आपको देता हूँ, ठीक है। किसी ने ऐसी बीएड करनी होगी तो वो मुझे इन्फॉर्म कर सकते हैं इस नंबर पे nine eight zero five zero three two two five two पे। अगर किसी को pyq चाहिए होगे तो वो भी संपर्क कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। रही बात यहाँ पे आ, अदर आपने अगर बीएड के बारे में जानना होगा तो आपने मेरे चैनल को विजिट करना है, उसमें एक प्लेलिस्ट होगी बीएड एंट्रेंस के नाम से, तो आपने उस प्लेलिस्ट में देखना है, वहाँ पे आपको तीस प्लस वीडियो मिल जाएगी जहाँ पे आपका एंट्रेंस से लेकर एडमिशन तक का मैंने आपको प्रोसेस बताया है, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, स्कॉलरशिप के बारे में सब कुछ बताया हुआ है, ठीक है। So this is all about today, thanks for watching, धन्यवाद।